नंबर सवाल है, Vitamin a का रासायनिक नाम क्या है? दोस्तों आप जानते ही हैं Vitamin a का रासायनिक नाम होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा Retinol होता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम हो जाएगा आपका थायमिन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin c किससे मिलता है? कहने का मतलब दोस्तों Vitamin c कहाँ मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा Vitamin c जो है संतरा में मिलता है। अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin d का मुख्य स्रोत क्या है? Vitamin d का मुख्य स्रोत दोस्तों हो जाएगा इसका सूर्य की जो है सूरज है, इसके किरणें से हमें Vitamin d की प्राप्ति होती है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin e, Vitamin e का रासायनिक नाम क्या है? तो Vitamin e का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। और दोस्तों Retinol जो होता है Vitamin a का रासायनिक नाम है, और कैल्सीफेरॉल जो है ये Vitamin d का रासायनिक नाम है, और थायमिन जो है Vitamin b का रासायनिक नाम है। तो चलिए अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin k किसके लिए आवश्यक है? तो Vitamin k दोस्तों रक्त के थक्का जमने में मदद है, ठीक है ना। कहने का मतलब है कि रक्त का थक्का बनाना होगा, बनाना है, इसके लिए आवश्यक है Vitamin k. चलिए अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? तो इसका जवाब सही हो जाएगा Vitamin c. Vitamin c की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन की कमी से रेक्टस रोग होता है? रिकेटस जो रोग है, कहीं कहीं दोस्तों रेक्टस भी लिख देता है, रिकेटस भी कहीं लिख देता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा Vitamin d. Vitamin d की कमी से हो जाता है रिकेटस रोग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम है तो इसका सही जवाब हो जाएगा साइनोकोबालामिन होता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन को Ascorbic acid के नाम से भी जाना जाता है? किस विटामिन को Ascorbic acid के नाम से भी जाना जाता है? तो आपको ये सही जवाब हो जाएगा आपका Vitamin c. चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन है, Vitamin a किसके लिए आवश्यक है? तो इसका आंसर हो जाएगा दृष्टि दोष के लिए जरूरी है, दृष्टि के लिए, आंखों के लिए बहुत जरूरी है Vitamin a. चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन, किस विटामिन की कमी से पेलाग्रा रोग होता है? किस विटामिन की कमी से पेलाग्रा रोग जो होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा, बारह का आंसर हो जाएगा विटामिन बी थ्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, कौन से विटामिन कैल्शियम को अवशोषण में मदद करता है? तो तेरह का सही जवाब हो जाएगा विटामिन डी, कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन नाम है। अगला आंसर जो है इसका हो गया पायरिडॉक्सिन नाम है इसका। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन ई किसका प्रमुख कार्य करता है? विटामिन ई किसका प्रमुख कार्य करता है? तो आपको बता दें कि इसका सही जवाब हो जाएगा प्रजनन क्रिया को बनाए रखने में मदद करता है, यानी जनन की क्रिया में जो है विटामिन ई की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन की कमी से एनीमिया रोग हो सकता है? किस विटामिन की कमी से एनीमिया रोग हो सकता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया रोग हो सकता है। अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन को Folic acid कहा जाता है? किस विटामिन को Folic acid कहा जाता है? तो विटामिन बी नाइन को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन के का रासायनिक, विटामिन के का प्रमुख कार्य क्या है? तो विटामिन के का कर्म, प्रमुख कार्य जो है रक्त का थक्का जमाना। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है? किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है? तो 19 का सही जवाब हो जाएगा विटामिन बी वन की कमी से। अगला क्वेश्चन जो है, किस विटामिन की कमी से त्वचा की समस्या होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, किस विटामिन की कमी से त्वचा की समस्या होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा विटामिन ई। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, जब लोहे के टुकड़े को, दोस्तों जब लोहे के टुकड़े को तांबे के सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो कौन सा धातु जमा हो जाता है? तो 21 का आंसर हो जाएगा तांबा जमा हो जाता है। अगला क्वेश्चन जो है, कैल्शियम ऑक्साइड और पानी की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप बनने वाला उत्पाद क्या है? तो 22 का आंसर हो जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है, मैग्नीशियम रिबन को जलाने पर कौन सा पदार्थ बनता है? तो 23 का आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। अगला क्वेश्चन जो है, किस प्रकार की अभिक्रिया में एक तत्व दूसरे तत्व का जगह ले लेता है? तो 24 का आंसर हो जाएगा विस्थापन अभिक्रिया। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन है, जब कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म किया जाता है तो यह किसमें टूट जाता है? तो 25 का सही जवाब हो जाएगा कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाता है।
चलिए अगला क्वेश्चन जो है, कौन सी प्रक्रिया एक अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड का मिश्रण। अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है, किस प्रकार की अभिक्रिया के दौरान ऊर्जा अवशोषित तो होता है? तो 27 का आंसर हो जाएगा बी, ऊष्मा ग्रहण अभिक्रिया, ऊष्मा ग्रहण अभिक्रिया। अगला क्वेश्चन जो है, अभिक्रिया में Z N plus H two S O four क्रिया करता है तो Z N S O four plus H two यह कौन सी अभिक्रिया होगी? तो 28 का आंसर हो जाएगा विस्थापन अभिक्रिया। देख लीजिए जेड एन जो है क्या एच टू के जगह पर विस्थापित हो जाता है, तो ये विस्थापन अभिक्रिया हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, पानी के विद्युत अपघटन से कौन सा तत्व प्राप्त होता है? पानी के विद्युत अपघटन से कौन सा तत्व प्राप्त होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन जो है, किस प्रकार की अभिक्रिया में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है? किस प्रकार की अभिक्रिया में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में। आप जानते ही हैं Vitamin a का रासायनिक नाम होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा Retinol होता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम हो जाएगा आपका थायमिन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin c किससे मिलता है? कहने का मतलब दोस्तों Vitamin c कहाँ मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा Vitamin c जो है संतरा में मिलता है। अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin d का मुख्य स्रोत क्या है? Vitamin d का मुख्य स्रोत दोस्तों हो जाएगा इसका सूर्य की जो है सूरज है, इसके किरणें से हमें Vitamin d की प्राप्ति होती है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, Vitamin e.